कि यूपीस्ट के सभी एस्पायरेंट्स का हमारे चैनल आप येस में हार्दिक स्वागत है मित्रो जैसे कि आपको पता है कि यूपीस्टी ने जो है में मेंस के पेपर लगातार करा रही है तो इसी क्रम में हमने जो है जीएस के पेपर्स आप से डिसकस करना शुरू किया है देखें जीएस के कुश्चन जो है हम आपसे लगातार डिसकस करते करते जीएस तरी हम डिसकस कर चुके हैं अब हम आ रहे हैं जीएस पेपर फोर पे इससे पहले कि अगर आपने वीडियो नहीं देखी हुई है तो आप जरूर जाके देखें क्योंकि यह आपके लिए 3 गंट निरधारित अंक्षाइए अधिक्तम 200 गायओ उपको मिलेंगे इसके लिए यह सभी जो आपके लिए अतिम्हत्वपोन यह आपके लिए हम इसलिए रिसकस कर रहा है क्योंकि एक्जामनीशन हॉर में बहुत से बच्चे नहीं पढ़ते हैं जिसकी वज़े से उन्हे प्रश्ण के सामने उसके अंक दिये हुए हैं और इसमें क्या किया गया है मित्रो क्योंकि आपने जो निर्दिष्ट जो अगर आप स्थान है अगर हिंदी मिडियम में आपने लिखा है पिपर आपके यानि कुश्चन कम आंसर बोकलेट में अगर आपने फॉर्म भड़ते सम हिंदी मिडियम लिखा है और आप लेक्र लेक्रें इंग्लीज में तो कोई निम्लेंगे वह मित्रो समय सीमा के हिसाब से आपके सब्सक्राइब भी सीमित है और देखिए अगर आपने कोई भी चीज़ छोड़ी प्रस्टर पत्र में तो उसे क्लियरली स्ट्रक कर दें यह इंग्लिश में भी आपको मिलेगा कि अगर कोई भी आप जो है बुकलेट में कोई छोड़ते हैं तो इसे स्ट्रक आफ कर दें वर्ड लिमिट ले वह है और आपका जो है आंसर मीडियम जो आप अगर उसमें लिखेंगे तो आपको कोई नंबर नहीं मिलेंगे और आपके प्रृष्ट है दिखें माक सापके in WITH a to be कौश्चिन हैं बाराइबव फ्रश्या है दो सेक्शन हैं और फिर लेंग्ले सेप्रेच्ण काफिक नंबर बुक्व निए तर्प किए पर फॉटा बैसिविष बंडिजिक क्या होती है में पर यहां पर इसक्वल्स की बात कर दी ह है तो आप यहां पर दे सकते हैं integrity aptitude accountability यह सभी आपको discuss करने हैं इसके अंतरगत और इनके थ्री आपको जो है discuss कर देने हैं यह नहीं दिक्ता का प्रशन है हैं मित्रो तो इसके व्योग हो सकते हैं मह Св Same बोश के विचार कुछ और हो सकते हैं, वहीं स्वामी विवेक अनंद के विचार आपके कुछ और हो सकते हैं, तो मित्रो नैतिक्ता का प्रशन है, तो नैतिक्ता के जो प्रशन होते हैं, वो आपको अपने विवेक के अनुसार जो है, जो आपने, मैंने आपसे बोला था कि आ देखिए इसके आगे देखते हैं what do you understand by term public servant reflect the expected role of public servant public servant देखिए जनता का जो सेवक है उसे public servant कहते है अब इसको आप लिखेंगे कैसे term public servant public servant की definition देखिए कहना आसान है कि public servant क्या है मगर आपको लिखना जब होगा तो इसके लिए देखिए कि the public servant is that which serves the society public servant वह होता है जो कि जनता की सेवा समाज की सेवा करता है कैसे by any of means जो कि मतलब किसी भी तरीके से for example वह अपनी services देके वह अपनी समय देके किसी भी तरीके से वह अगर जनता की सेवा करता है तो वह public servant कहलाता है तो इसमें देखिए एक minute difference है public servant और civil servant में अब बहुत से बच्चे जो होते हैं वो इसमें civil servant की definition लिख दिंगे नहीं मित्रो public servant और civil servant में जो होता है मित्रो बहुत सा अंतर होता है क्या अंतर होता है मित्रो आईए जानते हैं इसके अंतर को देखिए ऐसा होता है कि यो बख्यक्ति के लिए काम कर रहो गवर उसका पैसा अंडिया से सुर्ड 221 का अंगे सब्न-फण duplicate अगणवाड़ी वर्क कौन यह और ने पर इंटी यह आपको यह इनके सेवा और आघने सेटा लिए से रहा रहे ही, तो आप समझ चुके होंगे कि यह answer को आपको civil servant से हटा के कैसे लिखना है तो देखे effective utilization of public fund is crucial for to meet the development goal critically examine the front utilization and miss utilization of public fund and implications देखे यह जो है ethics integrity में यह काफी burning topic है कि public fund का utilization देखे public fund इसके उपर एक theory है जो theory को हम कहते हैं कि public fund should be treated as you are spending your own money मतलब आप public fund को ऐसे spend करेंगे कि जैसे कि आप अपनी अपनी खुद के पैसा जो है वो कर रहे हैं spend कर रहे हैं तो इस आधार पर जो है आपको यह question लिखना है कि जो है miss utilization के जैसे कि आपको दिखता है कि एक ही road काई बारी जो है दिखा दी जाती है और वो बह जाती ह कहते हैं मगर वो असल में road ही नहीं बनती है तो यह एक तरीके से miss utilization of public fund है आप recent के एक्जामपल कोड करके आप दे सकते हैं कि कि किस प्रकार से जो है कई government officers ने जो है आप अकर integrity का example INX media case में आप दे सकते हैं कि कि किस प्रकार से जो है public की पैसे का जो है miss utilization हुआ बोर्फोर्स पूरे अपको देखेंगे यह पूरा एक्जामपल आपको देना है तो आप उसको उसा धार पर question कीजिए कोशन तो आपके छह हैं मगर बारा कोशन हैं मगर बारा मैं particular उसमें दो दो टॉपिक्स हैं और हएक कोशन जो है तो देखिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है मित्रो इतने कम समय में इतने ज्यादा questions को attempt करना तो इसमें आपको बहुत जल्दी जल्दी questions को अहल करना होगा बहुत जल्दी जो आपको समझ में आ रहा है उस आधार पर आपको questions लिखने होंगे जैसे कि non performance of duty by public servant form of is a form of corruption do you agree give your view और justify your answer देखिए दो question कर दिये इसने इसने एक question के तीन पार्ट कर दिये कि पहला तो यह कि क्या public servant का का काम ना करना corruption को increase करता है give your view और justify भी करना अपने वीव को तो देखिए कितने तीन पार्ट हो गए तो आप आप कहेंगे हाँ definitely जो है non performance of duty जो है तरीके का corruption है क्योंकि जो है duty should be performed duty fully उसको integrity से जो है वो काम करना चाहिए duty worthiness से काम करना चाहिए नोलान कमेटी के आप यहां पर रिपोर्ट दीजिए integrity compassion aptitude impartiality यह नोलान कमेटी आप कोट करिए तो कुल मिला कि देखिए कितना सरल से question ethics integrity में इस बार पूछे गए हैं अगर जिन्होंने नहीं पड़ा है उनको नहीं लग रहे होंगे अगर आप तेयार रहें क्योंकि आप morality देखें दो तरह की होती है morality law के लिए morality अन्य चीजों के लिए देखें moral क्या होता है सबसे पहले morality को जानने से पहले आपको जानना होगा कि moral क्या है individual set of standards which a person possess in his her values और individual set of values which a person possess is known as morals अगल मतलब की जो आपके लिए सही हो वा दूसरे के लिए गलत भी हो सकता है तो आपके लिए meat खाना जो है वह अन एथिकल हो सकता है याणि कि आपके moral के खिलाफ हो सकता है यह immoral task हो सकता है मगर it is an ethical task for our other उसके लिए moral task है तो आप सबढ़ रहे होंगे कि किस प्रकार से constitutional morality तो आई अगलिक प्रश्ने पर चलते हैं What do you mean by crisis of conscience? How does it manifest in public domain? Crisis of conscience का मतलब देखिये मित्रो कि crisis of conscience का मतलब है When you are in dilemma डिलेमा की position में आप हैं और आपको क्या सही करना है दोनों ही जो है आपकी conflicting situation में आप आ गए हैं तो यह कहलाता है crisis of conscience जब आपकी inner voice कुछ कह रही होती है आपके outer voice कुछ कर रही होती है और आपको करना कुछ और होता है For example, आपके senior का आदिशा है कि आप जो है किसी disputed area में जाके सिधे लाठी चार्ट करें मगर वहां पे जो है आपके वहां पे जो है काफी महिलाएं जो है बुजर के महिलाएं जो है प्रोटेश कर रही है और उस महिलाओं को अगर लाठी चार्ज किया गया तो उनकी मौत भी हो सकती है तो मित्रो देखिए आपके मन में ये आप हैं तो आपके मन में ये senior का order माणना आपके लिए जो है legally जो है बहुत माइने रखता है मगर वहीं आपका inner consensus आपको जवाब दे रहा है कि आपको नहीं तो आप फ़स गए नहीं सब्सक्राइब करना था मित्रो तो अगले कोशन पर चलते हैं एक्स्प्रेंड बेसिक प्रिंस्पल ऑफ सिटीजन चार्टर मॉव्मेंट ब्रिंग आउट देखिए सिटीजन चार्टर मॉव्मेंट में जो था वह कैसे था कि जो है वह कहां से सुरू हुआ इसके आधार प है तो कुल मिला कि आपको पहले सिटीजन चार्टर के उपर इन फ्वैसिस देना है फिर इसकी इंपोर्टेंस क्या है सिटीजन चार्टर मॉव्मेंट की तो अब देखिए अभी आटिया एक्ट को गौर्मेंट ने रेपल किया है मतलब रेपल नहीं बोलूंगा स्वरी गल है तो यह किस प्रकार से इसके लिए आपको हम करेंट अप्रेर्स में लगातार बता रहा है आप जाके देख सकते हैं हमारी सीडी से उसके अपर बनी हुए आप वहां जाके चेकर सकते हैं तो मित्रों देखिए और देर इस आफिशल सिक्रेट एक्ट जो है ऑप्स्टेकल इंप्लिमेंटेशन ऑव राइट ऑन्परमेशन चैनल कि और लाइट आफ एक्ट अपरिज कश्ट ऑउनर बिदेखिए टैनल के अफिशल सिक्रेट एक्ट जो है अबस आप जोग फिसटना दिकाले लिए पूरी सूतना आप मांग सकते हैं तो क्या है यह आटिय के इंप्लिमेंटेशन में एक हडल है आटिया एक्ट और ऑफिशल सीक्रेट एक्ट क्या है गौर्मेंट कें प्रोटेक्ट एनी इन्फॉर्मेशन कि इंप्लिमेशन इसर इंप्लिमेशन इंप्लिमेशन अंधे और गौर्मेशन पिसेर और तो आप जो है चापन इख सकते हैं तो देशन जादा इनोवेटिव होंगे ना यह देखे जितने ज्यादा आप innovative होंगे जितने ज्यादा innovation के साथ आप answer लिखेंगे उतने ज्यादा आपको number मिलेंगे मित्रो तो देखे आगा question देखते हैं what do you mean by property in government based on your understanding of terms such as the insuring property in government property in governance का मतलब क्या होता है मित्रो property in governance का मतलब होता है कि government should be accountable for the people तो देखे कुल मिलाके जो है आपको property in governance समझाना इसमें उसके बाद यह term की better understanding से आप major suggest करने की government में property कैसे लाए जा सकती है तो आप मुझे लगता है बहुत अच्छे से question solve कर लेंगे emotional intelligence is ability to make your emotion work for you instead of against of you do you agree with the view discuss तो मित्रो इस question में आपको क्या करना था emotional intelligence के ऊपर द्हान देना था EI का मतलब क्या है using your emotional intelligently और remote emotional question का मतलब क्या है emotional question and emotional intelligence में क्या क्यानतर है यह आपको हमें comment section में comment करके कि बताना है तो समझे मित्रों आपको 2012 एंटेलीजिंस बताना है कि मैट्द यह सोक्रेट्स कीetas in a day and a unexamined life is not worth living वास्तों में यह बात सोक्रेट्स तैस कही थी वे इसल요 कही थी कि इसंने questioning कही थी सोट्रह सथ。 doris philosopher who begin the field of norm await destructive दो क्यार मतलब जो normative ethics ऐज कीड ही एव्वाल्व ही वह सेक्षी की देने क्या क्योंकि इसने question для usrucki idea और उसने किये कहा कि अगर आप एक्जामीन नहीं करेंगे कि वास्तों में सच्चा ही कहा है तो आपकी लाइफ जो है वो वर्थ विलिंग नहीं है तो आप देखिए आमेन इस बट अपोसिक उख मात्मा गादि कहते हैं कि आप पिचारों से जो है आप जो चाहते हैं वो बन जाते हैं मद्विंघ यही हम बार बार कहते है कि आप आई एस adoption 104 कि आप आई एस बन सकते हैं तभी तो आप बनेंगे ना जब तक ड्रीम बिगर थिंग बिगर और बी बिगर विवेक अनंद कहते हैं कि आई एक टेक वन आईडिया में डटाइडिया वन यूर ड्रीम वर्क अड़िया तो समझ गए आप कि आपको आई एस बनना है तो आपको सूथना है पहले आप सोथ चुके हैं तो आपको उसके वर्क करना है और वक करने के बाद आपको रिचल्ट जरूर मिलेगा आप आई ए ने स्टाइशन पूछा तो तो यूपीश्ट लगाता पिछले दो तीन सालों से जो ए पीज अब्डूल्कलाम के उपर जो है फोकस कर रही है उनकी पिछले बार भी यूपीश्ट ने कुछा ता कि जिसमें उन्होंने यह कहता ता जो फैमिली का जो की और से जो socialization की बात की थी वही देखे वही यहाँ पर socialization से related topic है कि socialization कैसे कि जो primary socialization होता है person का वो कहां से होता है वो family basic unit of the socialization of a person is a family अगर family आपका socialization होगी तो उसके बाद जो है आपके आगे के जो भी चीजह है वो सोशलिएज होंगे आप अगर सोशलिजेशन आपका सुलू होता है काह से होता हैता है परसंन जो मा होती है वहींसे जो होती है संसकार उसकोर कें अंदर आते हैं British तो आप इनका कहना सही है कि रिच्टने सिंधा हाट अट और एंड ब्ली सब्सक्रार करने बहुत अच्छे से अपने सब्दों में समझा सकते हैं आपको इनके आंसर्स चाहिए तो आप आप आइस की टीम लगातार आंसर्स लिख रही है इनके आंसर्स हम कंपाइल करें को हम जल्दी एक में सांसर डिसक्रशन सीरीस हम चलाने वाला है उसके आधार पर आप उनमें दे देखेगा क्योंकि बारा कोशन से च्छे के स्टडीज आपकी रहेंगी तो इसके साथ मैं आपको बता दू कि हमारी एक सीरीज चलिए करन्ट एफ्वेर एमसी की डिसक्रशन जिसमें हम बिजने स्टैंडर्ड लाइवन पिया बीदा हिंदू इंडिन एक्सप्रेस इनके साथ ऑप्शनल की हम सीरीज ला रहे हैं और अब मैं आपको अंतर में यह बता दू कि आप हमसे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर टाइप करें आप आई है और यह जो बैल आइकन है न मित्रो इसको जरूर दबा के और नोटिफिकेशन 94360 आप हमें मेल भी कर सकते हैं आप आई हैस डॉट हेल्प एट डरेट जीमेल डॉट कम तो मित्रो इसी के साथ जो है आज के इस लेक्चर में इतना ही आप जो के स्टेडी की वीडियो है उसको जरूर देखेगा क्योंकि इससे आपको यह पता चले गए कि आंकिर आपको क के इस्टेडी आटेंप्ट कैसे करने हैं धन्यवाद में तो